तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि MIUI 13 के अंदर जो है काफ़ी सारे नए फीचर्स जो है इंट्रोड्यूस किए जाने हैं, जैसे कि कंट्रोल सेंटर और काफ़ी सारे एनिमेशंस में चेंजेस किए जाने हैं। उसी तरीके से एक नए फीचर को जो था बताया गया था कि जो कि आपको MIUI 13 के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि होगा Memory Extension का। तो फाइनली जो है उसको बीटा वर्जन के अंदर जो है इस टाइम पे इंट्रोड्यूस कर दिया है, जो कि आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बट उससे पहले भी मैं आपको कुछ फीचर्स जो है जरूर आपको इसके अंदर दिखाना चाहता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इस टाइम पे हम यूज़ कर रहे हैं MI 11X और उसके अंदर हम MIUI 12.5 का 21.7.21 बीटा वर्जन यूज़ कर रहे हैं और इस टाइम पे ये लेटेस्ट बीटा वर्जन है और इसके अंदर काफ़ी सारे नए फीचर्स को इंट्रोड्यूस किया है। अगर आप सेटिंग्स पैनल में जाएं तो सेटिंग्स पैनल में आपको एक सिक्योरिटी का एक नया टैब यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें अब आप अपने अपने सिम को आप यहाँ पे सिक्योर कर सकते हैं। एक सिम सिक्योरिटी का फीचर भी जो है अब इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। और भी काफ़ी सारे फीचर जो है इसके अंदर इंट्रोड्यूस किए गए हैं, जैसे कि शटडाउन करने के लिए आपको पासकोड चाहिए होगा, तो वो फीचर मैंने पहले आपको बता चुका हूँ किस तरीके से वो काम करता है। तो ये कुछ फीचर जो है सिक्योरिटी के अंदर ऐड किए गए। उसी तरीके से प्राइवेसी के अंदर भी कुछ नए फीचर्स जो है आपको यहाँ पे प्रोटेक्शन के अंदर देखने को मिले हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे privacy protection lab, keep things private, यहाँ पे मेंशन किया गया है require approval for accessing phone number. तो इसको इनेबल करने के बाद होगा ये कि जब कभी भी कोई एप्लीकेशन या कोई भी ऐप आप इंस्टॉल करेंगे, वो आपके फ़ोन की परमिशन मांगती है, जैसे आपके फ़ोन को एक्सेस करना चाहती है आपके फ़ोन से कॉन्टैक्ट्स वगैरह को, तो आप उसको इनेबल करने के बाद तो वहाँ पे आपको वो आप उसको इनेबल या डिसेबल आप वहाँ से कर सकते हैं। यानी कि आपको उस एप्लीकेशन को अप्रूवल लेना पड़ेगा आपसे कि आप उसको वो अप्रूवल जो है देना चाहते हैं अपने फ़ोन के, के कॉन्टैक्ट से या, या फ़ोन नंबर्स का, तो उन चीज़ों को आप यहाँ से अब इनेबल करते हैं। बट जो फीचर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो है Memory Extension, जिसे आप वर्चुअल रैम भी बोल सकते हैं। मैं आपको पहले बता देता हूँ ये फीचर जो है उन्हीं डिवाइसेस में आपको देखने को मिलेगा जो स्नैपड्रैगन 865 से ऊपर होंगे, जैसे 870 या 888। तो ये फीचर जो है इस टाइम पे MIUI 12.5 के अंदर जो है इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। तो इसको इनेबल करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन के जो एडिशनल सेटिंग्स हैं वहां आप जाते हैं, यहाँ आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। बट अब एक नया फीचर जो है अब यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है, ब्यूटीफाई फॉर वीडियो कॉल्स के नीचे अब आपको एक नया ऑप्शन जो है यहाँ पे देखने को मिला है, Memory Extension. तो जैसे ही आप इस पर टैप करते हैं उसके बाद जो है आपको यहाँ पे इसको इनेबल करना पड़ेगा, जिसमें जो है ये थ्री जी बी के आसपास जो है रैम जो है आपके फ़ोन के अंदर जो है एक तरीके से एक्सटेंड कर देगा। एक तरीके से वर्चुअल रैम की तरह काम करता है, जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा पीसी में जो है वर्चुअल ड्राइव किस तरीके से काम करती हैं, तो उसी तरीके से ये काम करेगा। जो आपकी स्टोरेज स्पेस होती है उसमें से कुछ स्पेस को लेकर ये आपको जो वर्चुअल रैम आपको प्रोवाइड करेगा, ताकि जो आपके जो ऐप्स वगैरह जो आपके बैकग्राउंड में रन कर रहे हैं वो ठीक तरीके से इस पर रन कर पाए। तो ये फीचर जो है अब इस टाइम पे इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया गया।
तो ये फीचर जो है जो लो एंड डिवाइसेस हैं उनको तो देखने को नहीं मिलेगा, जो अभी तक जो न्यूज़ निकल के आई है, जो स्नैपड्रैगन के 888, 870 और 865 के जो डिवाइसेस हैं उनके अंदर ही आपको ये देखने को मिलेगा। तो आप इसको यहाँ से इनेबल या डिसेबल करने के बाद आपको एक बार फ़ोन को रीबूट करना पड़ेगा और उसके बाद जो है ये फीचर जो है आपके फ़ोन पे इस टाइम पे वर्किंग हो जाएगा। इस टाइम पे ये फुल्ली जो है वर्किंग नहीं है, कुछ ही डिवाइसेस में जो वर्किंग कर रहा है, जैसे आप देख पा रहे होंगे हमको यहाँ पे ये एट जीरो जीरो जी बी ही शो कर रहा है, बट जो काफ़ी सारे फ़ोन्स हैं उसके अंदर ये थ्री जी बी का आपको जो है वर्चुअल रैम जो है प्रोवाइड कर रहा है। तो ये इस टाइम पे बीटा स्टेज पे है। तो ये एक अच्छा फीचर है जो कि हाई एंड डिवाइसेस जो है फ्लैगशिप मॉडल्स हैं उनके अंदर परफेक्टली काम करता हुआ आपको मिल जाएगा। ये Mi 11 अल्ट्रा के ऊपर जो है इस टाइम पे परफेक्ट तरीके से काम करता है। तो आपको थोड़ी सी एक्सटेंडेड रैम जो है आपको थोड़ी सी और आपके फ़ोन में आपको इस ऑप्शन के थ्रू जो है प्रोवाइड हो जाएगी। तो आपको क्या लगता है कि ये फीचर जो है आप लोगों के लिए आगे चल के हेल्पफुल रहेगा कि नहीं रहेगा, और आपको क्या लगता है कि इनको इस फीचर को लो एंड डिवाइसेस में भी एक्टिवेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप इस फीचर के बारे में क्या सोचते हैं, ये हेल्पफुल है कि नहीं है आपके फ़ोन के लिए। तो बस यही एक फीचर जो था वो मैं आपको दिखाना चाहता था कि जो Xiaomi ने बताया था कि MIUI 13 में आपको देखने को मिलेगा, उसको फाइनली जो है बीटा स्टेज पे जो है इस टाइम पे टेस्टिंग के लिए स्टार्ट कर दिया गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया, हम इस टाइम पे लेटेस्ट बीटा वर्जन यूज कर रहे हैं अपने Mi 11X phone के अंदर, जो कि है 21.7.21, और उसके अंदर आपको एडिशनल सेटिंग्स में अब आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिला है Memory Extension. तो उम्मीद करता हूं आपको आज का ये वीडियो और आज का ये फीचर पसंद आया होगा। तो आपके कमेंट्स का मैं वेट करूंगा, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.